फ्रेंड्स welcome back मैं हूं आपका करियर कोच ललित भदौरिया। Qatar में limited number of visas issues हो रहे हैं, वो भी स्पेशल परमिशन में, और ये जो एम्प्लॉयर है, क्लाइंट है, इस पर्टिकुलर ओपनिंग के लिए आपको Employment Visa इशू करेगा। ठीक है, Qatar की स्पेशलिटीज़ क्या हैं आप लोगों को पता ही है। Qatar को आप काफ़ी हद तक कंपेयर कर सकते हैं यूएई से इन टर्म्स ऑफ डेवलपमेंट और जो लिबर्टी है, वहाँ की जो सोसाइटी है, मीन सब कुछ आउट ऑफ द बॉक्स है। और आपको पता ही होगा कि पर कैपिटा इनकम के हिसाब से जो Qatar है वो वर्ल्ड के टॉप कंट्रीज़ में आता है। फीफा वर्ल्ड कप ऑर्गेनाइज होने जा रहा है Qatar में, तो बहुत कुछ है। अगर आप रिसर्च करेंगे, Qatar का अल जजीरा चैनल इंटरनेशनली काफ़ी फेमस है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो Qatar को यूनिक बनाती हैं। एक सेफ, बहुत ही पोटेंशियल से भरा हुआ कंट्री है। अगर हम बात करें इंडियन एक्सपर्ट्स की, तो इंडियन एक्सपर्ट्स की हमेशा फर्स्ट चॉइस रहा है Qatar. सो फ्रेंड्स, ये जो जॉब्स हैं, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, एक सेमी गवर्नमेंट कंपनी के लिए हैं। इसका प्रोसेस कैसे रहेगा, सैलरीज बहुत अच्छी हैं, डेजिग्नेशन कई सारे हैं। मैं डेजिग्नेशन सारे यहाँ पर नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, आप लोग चेक कर सकते हैं। और इसके साथ साथ हमारा जो फेसबुक का ऑफिशियल पेज है, प्लीज़ प्लीज़ मैं हमेशा आपको बोलता हूँ, लेकिन आप में से अधिकतर लोग जो हमें यूट्यूब पर फॉलो कर रहे हैं वो फेसबुक पर नहीं कर रहे हैं, और जो एफबी पर कर रहे हैं वो यूट्यूब पर नहीं कर रहे हैं। उससे क्या होता है कि बहुत सारे जो नई ओपनिंग्स होती हैं वो आप लोगों से मिस हो जाती हैं, राइट। तो प्लीज़ आप हमें फेसबुक पर भी हमें ज़रूर हमारे पेज को लाइक कर लें। हमारा पेज का लिंक जो है Contramentors के नाम से है। इंस्टाग्राम पर भी हमें सब्सक्राइब कर लें आप लोग और रेगुलरली हमें फॉलो करें। फ्रेंड्स, डेजिग्नेशंस बहुत सारे हैं, package out of the box है, बहुत कम देखा है, है मैंने पर्सनली कि गल्फ में इतना अच्छा पैकेज दिया जाए। अब इसमें प्रोसेस के स्टेप्स क्या रहेंगे मैं आपको एक बार बता देता हूँ, लेकिन अप्लाई करने से पहले आपको एक चीज़ समझना है, कुछ क्राइटेरियाज हैं जो कि अगर आपको लगता है कि आप फुलफिल कर रहे हैं तभी आप इसके लिए अप्लाई करें। ठीक है, तो कुछ बेसिक क्राइटेरिया। नंबर टू, आपका पासपोर्ट ई सी एन आर होना चाहिए लोअर डेजिग्नेशन के लिए, राइट। इसमें जो सैलरीज हैं, अगर आप अकाउंट मैनेजर की सैलरी देखेंगे तो बहुत ज़्यादा है, काफ़ी अच्छी सैलरी है। तो कई सारे मैनेजरियल जॉब्स हैं, कई सारे सुपरवाइजर लेवल के जॉब्स हैं और कई सारे थर्ड और बॉटम लेवल के जॉब्स हैं। तो फ्रेंड्स, नंबर वन, आपके पास अगर गल्फ का एक्सपीरियंस या किसी और फॉरेन कंट्री का एक्सपीरियंस है, नथिंग लाइक it, वो हमारी टॉप प्रायोरिटी रहेगी। नंबर टू, आपका पासपोर्ट ई सी एन आर होना चाहिए अगर आप लोअर कैटेगरी के लिए भी अप्लाई कर रहे हैं। और नंबर थ्री, आपके पास रेलेवेंट एक्सपीरियंस होना ही चाहिए। सो फ्रेंड्स, आप पहले इस कंप्लीट ओपनिंग को, इसके डेजिग्नेशंस को और इसकी जो जॉब डिस्क्रिप्शन है, जेडी आप हमसे ले सकते हैं। अगर आपको कोई भी पर्टिकुलर जॉब प्रोफाइल समझ नहीं आ रहा है, उसके रोल्स रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ नहीं आ रहे हैं, तो आप हमसे क्लैरिफाई कर सकते हैं। ठीक है, अगर सब कुछ मैच करता है, जैसे मैंने आपको बताया, आपका वर्क एक्सपीरियंस टैली कर रहा है। और एक चीज़ का ध्यान रखें कि प्लीज़ जब आप हमें डॉक्यूमेंट्स ईमेल करें, डॉक्यूमेंट्स हमेशा की तरह आपका updated biodata M S Word format में, आपका पासपोर्ट का scan copy first and last page, अगर आपने फॉरेन कंट्रीज़ में काम किया है तो उन पेजेस को भी स्कैन करके भेजें जहाँ पे आपका एंट्री एग्जिट या वीज़ा स्टैम्प हो रखा है।
इसके साथ साथ आपकी एक लेटेस्ट फोटोग्राफ, फ्रेंड्स एक फोटोग्राफ तो छोटा पासपोर्ट साइज चाहिए होता है आपकी वीज़ा फॉर्मेलिटीज़ के लिए वाइट बैकग्राउंड में, और इसके साथ साथ बहुत ही अच्छा होगा अगर कोई फॉर्मल में काम करते हुए, लेट्स से अगर आप शेफ़ हैं और शेफ़ का अपना गेटअप में अपने यूनिफॉर्म में अगर कोई फोटोग्राफ होता है तो उसका एक अलग ही इंप्रेशन पड़ता है, या किसी भी फंक्शन में या अपने स्टाफ के साथ में, या कोई भी आपको अचीवमेंट अवार्ड दिया जा रहा है, ऐसा कोई फोटो होगा तो आप प्लीज़ उसको भी अटैच करके भेजें। इसके साथ साथ अकेडमिक डॉक्यूमेंट्स, आपके वर्क एक्सपीरियंस के डॉक्यूमेंट्स, और अगर पॉसिबल हो तो आप अपने कुछ सैलरी स्लिप भी अटैच करके भेजें। और ये सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच करके मेल में डिस्क्रिप्शन भी लिख दें कि अटैचमेंट नंबर वन में क्या है, टू में क्या है, थ्री में क्या है, जिससे कि हमें उसको टैली करने में दिक्कत ना हो फ्रेंड्स। लेकिन ध्यान रखें जो बेसिक क्राइटेरिया मैंने बोला, आपके पास रेलेवेंट एक्सपीरियंस हो, फॉरेन कंट्री से रिटर्न है, तभी आपको सीनियर पोस्ट के लिए अलाउ किया जाएगा। जूनियर डेजिग्नेशंस के लिए इंडियन एक्सपीरियंस भी काउंट होगा, लेकिन वो जस्टिफाई करना पड़ेगा आपको। फ्रेशर्स हैं जो लोग, वो लोग इस पर्टिकुलर डेजिग्नेशन में अप्लाई ना करें। हमारा अगला वीडियो आप देखिएगा जो यूएई को लेकर है, दुबई की एक सेमी गवर्नमेंट कंपनी के लिए, उसमें अगर आप फ्रेशर हैं और आप इनिशियल स्टेज पर हैं, लेट से हाउस कीपिंग, वेटर या सर्विस में, तो उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। बट इस पर्टिकुलर Qatar की ओपनिंग के लिए हमारे को ये सारे प्री रिक्विजिट चाहिए ही चाहिए जो हमने आपको बता दिया। अब आप अप्लाई कैसे करेंगे? अपने सारे डॉक्यूमेंट जो कि मैंने आपको अभी बताया, ये सारे स्कैन करके आप हमारी जो ईमेल आईडी है, फ्रेंड्स देखिए हर एक ओपनिंग के लिए हम लोग कॉन्टैक्ट नंबर्स और ईमेल आईडीज़ अलग देते हैं फ्रेंड्स। सो प्लीज़ केयरफुली आप आईडी को नोट कर लें, H R at the rate Contramentors dot com, ठीक है। तो आपने इसी पर्टिकुलर आईडी पर अपने सारे डॉक्यूमेंट जो मैंने आपको बताए ये सारे मेल करने हैं। उसके बाद में हम स्क्रीनिंग करेंगे, ठीक है, आपके डॉक्यूमेंट्स की हम स्क्रीनिंग करेंगे और जितने भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट होंगे उनको हम स्काइप के लिए इनवाइट करेंगे। लेकिन जो स्काइप है फ्रेंड्स, ये आपके घर से नहीं हो सकता। हम फाइनल इंटरव्यू के लिए दो या तीन लोकेशंस आपको देंगे, मोस्ट प्रोबेबली देहरादून हमारा होम टाउन, कोलकाता हमारा, दिल्ली, इन तीनों में से हम आपको वो लोकेशन बताएंगे जो आपको पास पड़ता है, और आपको कम से कम तीन या चार दिन पहले हम इन्फॉर्म कर देंगे, तो आपको वहाँ पर आना है फॉर्मल्स में और फिर अपना इंटरव्यू देना रहेगा। सिलेक्शन हो जाएगा तो आपका वहीं पर ही प्रोसेस हम स्टार्ट कर देंगे। कोशिश ये रहेगी कि सेम डे आप अपना प्री मेडिकल करा के ही जाएं। पिछले कुछ दिनों में Qatar के मेडिकल में कुछ चेंजेस आए हैं, फोटोग्राफ और बाकी के डॉक्यूमेंट, बाकी के जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारे साथ में लेकर आएँ। हो सके तो सॉफ्ट कॉपी भी एक पेन ड्राइव में लेकर आएँ, जिससे कि स्कैनिंग में ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। That's it friends. अगर कोई भी डाउट्स हैं तो ये दिए हुए नंबर्स पर आप कॉल करके अपने डाउट्स को क्लैरिफाई कर सकते हैं। हमें प्लीज़ यूट्यूब के साथ साथ फेसबुक पर भी हमें सब्सक्राइब कर लें। हम लोग गल्फ़ के साथ साथ यूरोप में भी करियर काउंसलिंग प्रोवाइड करते हैं। इसके साथ साथ कनाडा के लिए भी हम लोग तैयारी करवाते हैं। अगर आपको आइल्स की प्रिपरेशन करनी है तो that is also possible. So friends, that's it. Thank you very much. All the best.